दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको playing 11 team Dream11 के अंदर बना दूंगा। दोस्तों आज की इस वीडियो को आप पूरा देखना। यहाँ पर बहुत सारा लोग हैं जो Dream11 खेलते हैं बट उनको ये नहीं मालूम रहता कि आप Dream11 में सही तरीका से टीम को कैसे क्रिएट कर सकते हो। बहुत सारा लोग यहाँ पर Dream11 खेलते हैं, वो रोजाना क्या करते हैं, हज़ार हज़ार रुपया एक दिन में दस बारह पंद्रह टीम बना देते हैं, लेकिन वहाँ पर से आप पैसा को नहीं जीत पाते हो। तो दोस्तों आज की जो मैच होने जा रहा है वह इंडिया वर्सेज श्रीलंका के बीच होने जा रहा है, जिसमें मैं आपको Dream11 के अंदर perfect playing 11 team select करके दूंगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप पूरा देखना। यदि आप भी चाहते हो Dream11 से पैसा जीतना, आप किसी भी लीग खेल सकते हो। मैं आज की जो टीम बना करके आप दूंगा, आप हेड टू हेड खेल सकते हो या बड़ा लीग खेल सकते हो या स्मॉल लीग खेल सकते हो, इसमें आपको कोई दुविधा नहीं होगा जो मैं आपको टीम बना करके दूंगा। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर से आपको पूरा बारी बारी से बताता हूँ और आपके लिए पूरा Playing 11 Dream11 के अंदर दे, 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 देता हूँ, ताकि आप भी यहाँ पर से आसानी तरीका से करोड़ों रुपया विन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको मैं पूरी जानकारी देता हूं। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको Dream11 से रिलेटेड इसी प्रकार से एक रोजाना वीडियो देखने को मिलेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को देख ही लेते हैं कि आप Dream11 में Playing 11 कैसे सेलेक्ट कर सकते हो, वो भी परफेक्ट हो। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर से मैं अपना मोबाइल के होम होम स्क्रीन पर आ चुका हूँ और यहाँ पर से आप पूरा ध्यानपूर्वक देखना। तो चलिए मैं यहाँ पर से अपना Dream11 एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ और आप भी ध्यानपूर्वक Dream11 एप्लीकेशन को ओपन कर लेना और यहाँ पर से आप बारी बारी पूरा मैच को देखना। अब मैच नहीं दोस्तों, यहाँ पर से मैं आपको बारी बारी से पूरा टीम बना करके देता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पर से क्या करूँगा, मैं यह टीम पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली मैं क्रिएट टीम के ऑप्शन पर चले जाता हूँ। क्रिएट टीम के ऑप्शन पर जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर के चले आता है। उसके बाद सबसे पहले आपको दिखाई देता होगा विकेट कीपर का ऑप्शन। तो मैं यहाँ पर से आपका जो विकेट कीपर सेलेक्ट करके आज की मैच में जो दे रहा हूँ वह आप बिल्कुल ड्रॉप मत करना। तो दोस्तों यहाँ पर से आप जो ले लेना एक ईशान किसान को आपको बिल्कुल भी नहीं ड्रॉप करना है। उसके बाद आज का मैच में जो यहाँ पर आपको दिखाई देते होंगे संजू सैमसन। तो दोस्तों यहाँ पर से संजू सैमसन को आप ड्रॉप कर सकते हो, यहाँ पर से इनको नहीं लेना है। तो मैं आज की इस वीडियो में संजू सैमसन को छोड़ रहा हूँ क्योंकि इनको बैटिंग का मौका जो वह दिया जाएगा वह सातवां या छठा स्थान पर दिया जाएगा। तो दोस्तों यह काफ़ी नीचे आते हैं। उसके बाद आपको चंडीमल को ले लेना है क्योंकि चंडीमल यहाँ पर से सबसे पहले जो बैटिंग करने के लिए चले आते हैं तो आपको चंडीमल को बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना है। तो दोस्तों यहाँ पर से मैंने यहाँ पर दो विकेट कीपर को सेलेक्ट कर लिया हूँ, एक मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ ईशान किसान को, उसके बाद मैं यहाँ पर से चंडीमल को सेलेक्ट कर लिया हूँ। तो आपको भी सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि ईशान किसान जो बैटिंग करने चले आते हैं वह ओपनर बेस्ट बैट्समैन है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, बैट्समैन पर जाता हूँ और मैं यहाँ पर से बैट्समैन पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर के चले आता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देते होंगे इंडिया की तरफ से आपको यहाँ पर से रोहित शर्मा मिल जाता होगा तो रोहित शर्मा को ले लेना। रोहित शर्मा को लेने के बाद आपको एक पी निशाका है, तो दोस्तों इनको मत छोड़ना, क्योंकि यहाँ पर से पी निशाका जो आज की मैच में परफेक्ट चलेंगे। और आप देख सकते हो इनका सिलेक्शन जो Dream11 के अंदर आपको दिखाई देता होगा वह पैंसठ प्रतिशत से ऊपर आपको नजर आता होगा। तो दोस्तों आपको पी निशाका को बिल्कुल भी मत छोड़ना है। उसके बाद यहाँ पर से श्रेयस अय्यर का काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा फॉर्म है, तो दोस्तों यहाँ पर से श्रेयस अय्यर को आपको ले लेना है, क्योंकि तीन नंबर पर ये बैटिंग करने के लिए चले आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर से देख सकते हो मैंने तीन को सेलेक्ट कर लिया हूँ और मुझे उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसके बाद आप देख सकते हो मैंने तीन बैट्समैन को ले लिया हूँ। आज का जो मैच में लूँगा मैं यहाँ पर से चार बैट्समैन को लूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर से असलंका को ले लेता हूँ, क्योंकि दोस्तों असलंका जो बैटिंग करने के लिए चले आते हुए फर्स्ट डाउन डाउन चले आते हैं, नहीं तो इनका जो बैटिंग का मौका मिल जाता है वह तीन नंबर पर परफेक्ट मिल जाता है। तो मैं यहाँ पर से असलंका को बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। तो मैं यहाँ पर से असलंका को ले लिया हूँ। उसके बाद क्या करूँगा, मैं यहाँ पर से देख सकते हो चार बैट्समैन को सेलेक्ट कर लिया हूँ। तो दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन पर मैं जाता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पर आप पूरा ध्यानपूर्वक देखना। तो दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में आपको किनको किनको लेना है, आप आज की मैच में जो कौन कौन चलेंगे आप पूरा ध्यानपूर्वक देखना। तो दोस्तों सबसे पहले देख सकते हो इनको जो सिलेक्शन आप देख सकते हो डी निशाका का सिलेक्शन है उनहत्तर प्रतिशत Dream11 के अंदर। तो दोस्तों इनको ले लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर से डी निशाका को ले लेना है और आपको जो स्पिनर बॉलर को नहीं लेना है, रविंद्र जडेजा को आप मत लेना, क्योंकि यहाँ पर से रविंद्र जडेजा को जो मौका है वह काफ़ी ज़्यादा कम मिलेगा। आज का जो मैच है वह काफ़ी ज़्यादा जो मदद मिलेगा वह फास्टर बॉलर को मिलेगा। उसके बाद आपको वेंकटेश अय्यर को ले लेना है, क्योंकि इनको बैटिंग का भी मौका मिल जाता है ऊपर में और साथ में ये दो मैच से लगातार में बॉलिंग भी कर रहे हैं। तो दोस्तों इनको आप बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने यहाँ पर से दो को सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद बॉलर सेक्शन पर मैं जाता हूँ। तो दोस्तों आपको बॉलर जो सेलेक्ट करना है एक चमीरा को आपको परफेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर से चमीरा को सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर से आपको बताता हूँ कि इनको सेलेक्ट करना होगा। आप भुवनेश्वर कुमार को बिल्कुल भी सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि भुवनेश्वर कुमार जो पिछले मैच में यह तीन विकेट लिए थे। तो दोस्तों यहाँ पर से देख सकते हो मुझे जो Dream11 के अंदर जो सेलेक्ट हो चुका है वह ज़्यादा बॉलर आज की इस मैच में मैं, मैं नहीं लूँगा और स्पिनर को बिल्कुल भी मैं नहीं लूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर से हर्षल हर्षल पटेल को ले लेता हूँ। उसके बाद चहल को मैं यहाँ पर से ड्रॉप करूँगा, चहल को ड्रॉप करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर से एक और बॉलर को ड्रॉप करूँगा, वह ललित कुमार को मैं यहाँ पर से ड्रॉप करूँगा, क्योंकि इनका मदद जो काफ़ी ज़्यादा आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ Playing 11 काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा वह फास्टर बॉलर को मिलेगा। तो मैं यहाँ पर से हर्षल पटेल को ले लिया हूँ। तो दोस्तों सिर्फ मैं यहाँ पर से कंटिन्यू टीम के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद मैं आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन परफेक्ट बना करके दे देता हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आज का मैच में जो कैप्टन बनाना वह हर्षल पटेल को कैप्टन बिल्कुल बनाना मत छोड़िएगा, क्योंकि इनका विकेट लेने का आज का मैच में जो काफ़ी ज़्यादा चांस है और ये विकेट लेंगे। उसके बाद आपको वाइस कैप्टन जो बनाना है आप बनाना असलंका को। और दोस्तों आप जो मत बना लेना पिछले मैच की तरह ईशान किसान को, क्योंकि पिछले मैच में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रन तो मारे थे, लेकिन इनका जो मतलब एक कैच भी छूट चुका था। तो दोस्तों आपको इनको बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि ये आपके साथ मतलब Dream11 में उतना देर साथ नहीं दे सकते। तो दोस्तों आपको कैप्टन जो बनाना वह हर्षल पटेल को बनाना, उसके बाद वाइस कैप्टन जो बनाना वह असलंका को बनाना है। तो चलिए मैं यहाँ पर से बना लिया, सिर्फ सेव टीम पर क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं आपको टीम दिखा देता हूँ कि मेरा टीम किस प्रकार से है। तो दोस्तों यहाँ पर से देख सकते हो मेरा जो टीम आपको दिखाई देता होगा कुछ इस तरह का टीम है। जैसे सबसे पहले आप देख लो, मैंने जो सेलेक्ट किया हूँ दो विकेट कीपर को सेलेक्ट किया हूँ, एक चंडीमल को सेलेक्ट किया हूँ। यहाँ पर से आप देख सकते हो मैंने चंडीमल को लिया हूँ, उसके बाद ईशान किसान को लिया हूँ। और आपको ईशान किसान को बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना आज का मैच में। आप ये मत बोलना कि भाई ये एक मैच में रन मार दिए तो क्या अगला मैच में मार देंगे, ऐसा नहीं, ये रन मार सकते हैं, इनके अंदर क्षमता है काफ़ी ज़्यादा। तो दोस्तों यहाँ पर से देख सकते हो मैंने जो दो विकेट कीपर को लिया हूँ आपको दिखाई देता होगा। उसके बाद मैं आप देख सकते हो आज का मैच में जो बैट्समैन जो लिया हूँ मैं यहाँ पर से चार बैट्समैन लिया हूँ। दो जो बैट्समैन लिया हूँ वह इंडिया की तरफ से आप देख सकते हो आपको रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर का ऑप्शन नजर आता होगा। तो दोस्तों यहाँ पर से रोहित शर्मा और श्रेयस अय्यर को मैंने सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर से देख सकते हो असलंका को मैंने यहाँ पर से लिया हूँ, उसके बाद पी निशाका को लिया। तो दो बैट्समैन मेरा यहाँ पर से हो गया श्रीलंका की तरफ से और दो भारत की तरफ से। तो मुझे यहाँ पर से चार बैट्समैन मैंने सेलेक्ट कर लिया हूँ, आप देख सकते हो। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर से देख सकते हो मैंने ऑलराउंडर सेक्शन से सेलेक्ट किया हूँ, वह एक निशाका को सेलेक्ट किया हूँ। उसके बाद एक मैंने यहाँ पर से वेंकटेश अय्यर को सेलेक्ट किया हूँ। तो मुझे यहाँ पर से दो ऑलराउंडर हो गया है। तो दोस्तों आप भी देख लेना दो ऑलराउंडर है। उसके बाद जो आज की मैच में जो मैं मैंने बॉलर सेलेक्ट किया हूँ वह ज़्यादा नहीं, मात्र तीन बॉलर को मैंने यहाँ पर से सेलेक्ट किया हूँ, तीन बॉलर को। तो दोस्तों इस प्रकार से मेरा Playing 11 जो वह सेलेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हो, आपको भी दिखाई देता होगा। और दोस्तों आज का जो ये Playing 11 है आपके लिए परफेक्ट हो सकता है। तो आप ये मैच को बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना, क्योंकि, क्योंकि आज मैं आपको जो टीम बना करके दे रहा हूँ वो काफ़ी ज़्यादा चलने का चांस है। तो दोस्तों आप इस प्रकार से बनाने, बना लेना, मैं आपको पूरा डिटेल से बता दिया हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको Dream11 से रिलेटेड एक रोज़ाना वीडियो इसी प्रकार से मिलेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही।